नमस्कार, मैं doctor Anjali Sharma, assistant professor, MS college, Bikaner. आज हम प्रॉपर्टीज़ ऑफ Textile Fibers अर्थात वस्त्रोपयोगी रेशों के गुणों के बारे में चर्चा करेंगे। वस्त्र निर्माण की मूलभूत इकाई रेशा या तंतु है। इसके बिना वस्त्र निर्माण करना संभव नहीं है। प्रकृति में अनेकों प्रकार के रेशे विद्यमान हैं, परंतु सभी रेशों से वस्त्र निर्माण का कार्य संभव नहीं है, क्योंकि सभी रेशों में वे सारे गुण उपस्थित नहीं होते हैं जो वस्त्र निर्माण के लिए आवश्यक हैं। अर्थात कहा जा सकता है कि उनमें अनिवार्य गुणों का अभाव रहता है, जिसके कारण उनसे वस्त्र नहीं बनाए जा सकते हैं। अगर वस्त्रोत्पादन हेतु इन रेशों का अथक व प्रयत्नपूर्वक प्रयोग भी किया जाए तो भी रे, रेशों से निर्मित वस्त्र ज़्यादा दिन तक वस्त्र निर्माण के क्षेत्र में नहीं टिक सकते। किसी भी वस्त्र के लोकप्रियता के लिए उसमें चमक, मजबूती, कोमलता, टिकाऊपन, सुंदरता आदि गुण आवश्यक है। इसके लिए रेशों में वस्त्र निर्माण हेतु कुछ अनिवार्य गुण होने अत्यंत आवश्यक है। आज हम जिन गुणों के बारे में पढ़ेंगे वे है एडिक्वेट स्ट्रेंथ अर्थात पर्याप्त मजबूती, सेटिस्फैक्ट्री लेंथ अर्थात संतोषजनक लंबाई, फ्लेक्सिबिलिटी अर्थात लचीलापन, रेजिलियंसी एंड इलास्टिसिटी अर्थात प्रतिस्कंदता एवं प्रत्यास्थता, कोहेसिवनेस ऑफ स्पिनेबिलिटी अर्थात बंधन क्षमता, सॉफ्टनेस एंड फाइननेस अर्थात कोमलता एवं सूक्ष्मता, मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी अर्थात नमी अवशोषण क्षमता, लस्चर अर्थात चमक तथा यूनिफॉर्मिटी अर्थात समानता। सबसे पहले हम एडिक्वेट स्ट्रेंथ अर्थात पर्याप्त मजबूती के बारे में बात करते हैं। वस्त्रोत्पादन हेतु रेशों में पर्याप्त मजबूती अर्थात दृढ़ता का रहना नितांत आवश्यक है। वस्त्र निर्माण प्रक्रिया में रेशों को बहुत अधिक रगड़, तनाव, दबाव एवं खींचातानी का सामना करना पड़ता है। अगर रेशों में खिंचाव व तनाव को सहन करने की क्षमता होगी तभी उनसे सफलतापूर्वक मजबूत एवं टिकाऊ वस्त्र बन सकेंगे।
रेशों से धागा तैयार करते समय उनमें ऐंठन देकर बटा जाता है। अगर रेशे कमज़ोर होंगे तो ऐंठन देते समय वे बार बार टूट जाएँगे, जिससे धागा निर्माण करना मुश्किल कार्य हो जाएगा। वस्त्र बुनते समय भी ताने एवं बाने अर्थात वॉर्प एंड वेफ्ट दोनों ओर के धागों को अधिक खींचातानी करनी पड़ती है। उन्हें झुकाना और मोड़ना पड़ता है, जिससे धागों को अधिक दबाव सहन करना पड़ता है। अगर धागों में खिंचाव व तनाव झटके को सहन करने की क्षमता कम होती है तो वे बीम पर चढ़ते समय, बुनाई करते समय बार बार टूट जाते हैं, जिससे वस्त्र निर्माण करना दुर्लभ एवं कठिन कार्य हो जाता है। अतः धागों में तनाव सहने की क्षमता होनी चाहिए। रेशों या धागों द्वारा तनाव, खिंचाव, दबाव एवं झटकों को सहन करने की क्षमता या शक्ति ही तनाव शक्ति या तनाव सामर्थ्य या टेंसाइल स्ट्रेंथ कहलाती है। अतः तनाव सामर्थ्य एक रेशे की टूटने की क्षमता होती है। तनाव सामर्थ्य की इकाई ग्राम प्रति डीनियर होती है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है सेटिस्फैक्ट्री लेंथ अर्थात संतोषजनक लंबाई। वस्त्रोत्पादन हेतु रेशों में संतोषजनक लंबाई का रहना नितांत आवश्यक है। लंबे तंतु से मजबूत, टिकाऊ, सुंदर, आकर्षक, चिकने सतह वाले एवं उत्तम कोटि के वस्त्र बनते हैं, जबकि छोटे रेशों से रुक्ष, खुरदरे एवं कठोर सतह वाले वस्त्रों का निर्माण होता है। छोटे रेशों से अत्यधिक सिरे धागे की ऊपरी सतह पर आ जाते हैं, जिससे ये सिरे स्वतः ही वस्त्र निर्माण के बाद भी वस्त्र की सतह पर आ जाते हैं। ऐसे वस्त्रों की एक या दो बार धुलाई करने के उपरांत ही इनके सतह पर गोल गोल गुठली सी निकल जाती है, जिससे वस्त्र की सुंदरता स्वभावतः ही कम हो जाती है। इतना ही नहीं, छोटे रेशों से निर्मित वस्त्र की सतह खुरदरी होते हैं, जिनके कारण धूल कण, मिट्टी, गंदगी, तेल, ग्रीस या अन्य दाग धब्बे शीघ्रता से लग जाते हैं और रेशों के भीतर तक पहुँच जाते हैं, जिन्हें छुड़ाना सरल नहीं होता है। लंबे रेशों से निर्मित वस्त्रों की सतह चिकनी होती है, फलतः ऐसे वस्त्र जल्दी गंदे नहीं होते हैं। साथ ही धुलाई भी करना सरल होता है। रेशम के रेशे एवं सभी मानवकृत रेशे की लंबाई पर्याप्त होती है, फलतः इनसे कोमल सतह वाली चमकदार, आकर्षक, मजबूत, टिकाऊ एवं सुंदर वस्त्र बनाए जाते हैं। कपास के रेशे काफ़ी छोटे होते हैं, जिन्हें स्टेपल कहते हैं।
रेशों के आपस में चिपकने का विलक्षण गुण विद्यमान होता है, जिससे रेशे में अविरल लंबाई के धागे बनाए जा सकते हैं। एक बार इनके रेशे चिपकते हैं तो वापस में चिपके ही रहते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है फ्लेक्सिबिलिटी अर्थात लचीलापन। जब रेशों को थोड़ा खींचकर अथवा तनाव देकर छोड़ दिया जाता है, अगर रेशे पुनः अपनी पूर्वाकृति को ग्रहण कर पूर्व स्थिति में आ जाते हैं तो रेशों का यह गुण उसकी लचीलापन या फ्लेक्सिबिलिटी कहलाता है। वस्त्र बुनते समय धागों को बीम पर चढ़ाना पड़ता है। ताने एवं बाने के धागों को खींचा एवं ताना जाता है। कई बार धागे को उठाना, झुकाना एवं मोड़ना पड़ता है। इस प्रकार वस्त्र बुनते समय धागों को भारी झटके सहन करने पड़ते हैं। अगर रेशों में बिना टूटे, मुड़े, झुकने, दबाव सहन करने यानी कि फ्लेक्सिबिलिटी का गुण विद्यमान नहीं होगा तो वे बढ़ते समय, ऐंठन देते समय, काटते समय, बुनते समय सहज ही बार बार टूट जाएँगे। फलतः वस्त्र निर्माण करना संभव नहीं हो सकेगा, क्योंकि धागों को बार बार जोड़ना सरल कार्य नहीं है। अतः रेशों में लचीलापन का गुण होना अनिवार्य है। इस गुण के कारण रेशों में झटके सहन करने की क्षमता उत्पन्न होती है। फलतः धागों को बीम पर चढ़ाना, ताने एवं धागे के तानना, वस्त्र बुनाई करते समय उन्हें ठोकना आदि कार्य संभव है। रेशों में अंतर्निहित लचीलापन का गुण स्वतः ही वस्त्र में आ जाता है। ऐसे वस्त्र मजबूत, सुंदर, टिकाऊ होते हैं। इनमें शरीर के अनुरूप ढलने की अविलक्षण क्षमता होती है तथा इनसे श्रेष्ठ लटकनशीलता का गुण आ जाता है। नायलॉन के तंतु में लचीलापन का गुण सबसे अधिक पाया जाता है, जिसके कारण इसके मोजे एवं लंबे स्टॉकिंग बनाए जाते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है रेजिलियंसी एंड इलास्टिसिटी अर्थात प्रतिस्कंदता एवं प्रत्यास्थता। लचीलापन की तरह वस्त्र निर्माण के लिए उपयोगी रेशों में प्रतिस्कंदता का गुण होना भी अनिवार्य है। रेशों का वह गुण जिसमें रेशों को दबाने के पश्चात छोड़ दिया जाए तो वे पुनः अपना पूर्व आयतन प्राप्त कर लेते हैं, प्रतिस्कंदता कहलाता है। रेशों में उपस्थित प्रतिस्कंदता के गुण के कारण ही वस्त्र में शीघ्रता से शिकन नहीं पड़ना, वस्त्रों को दैनिक प्रयोग के पश्चात टांगना, मोड़ना अथवा लपेटना पड़ता है, जिसमें उनकी तहें अक्सर मुड़ जाती है अथवा विकृत हो जाती है। परंतु फिर भी वे वस्त्र प्रतिस्कंदता के गुण के कारण ही अपनी पूर्वाकृति प्राप्त कर लेते हैं।
लचीलापन एवं प्रतिस्कंदता की तरह रेशों में प्रत्यास्थता का गुण भी होना अनिवार्य है। जब तक रेशों में पर्याप्त प्रत्यास्थता नहीं होगी, तब तक उनमें धागे एवं वस्त्र निर्माण करना सरल नहीं होगा, क्योंकि रेशे से धागे बनाते समय उन्हें बल या ऐंठन देकर बटा जाता है। फलतः रेशों में दबाव, खिंचाव एवं तनाव पड़ता है। प्रत्यास्थता को इस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। रेशों को खींचकर अथवा तान कर छोड़ देने के पश्चात अगर वे रेशे पुनः अपनी पूर्व लंबाई को प्राप्त कर लेते हैं तो यह गुण उसकी उसकी प्रत्यास्थता या इलास्टिसिटी कहलाता है। अतः वस्त्र निर्माण के लिए प्रत्यास्थता का होना नितांत आवश्यक है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है कोहेसिवनेस ऑफ स्पिनेबिलिटी, अर्थात बंधन क्षमता या आपस में सटने की क्षमता। रेशों को आपस में सटने का विलक्षण गुण एवं अद्भुत गुण ही बंधन क्षमता कहलाती है। कपास के तंतु जबकि लंबाई में काफ़ी छोटे होते हैं, इनमें से कुछ रेशों की लंबाई भी आधे इंच से भी कम रहती है। साथ ही उनमें लचीलापन, प्रतिस्कंदता एवं प्रत्यास्थता जैसे गुणों का भी अभाव रहता है, परंतु इनके रेशों में आपस में सटने का विलक्षण गुण विद्यमान रहता है, जिसके कारण कपास के रेशों से अविरल लंबाई के धागे निर्मित किए जाते हैं। धागे बनने के पश्चात भी इनके रेशे छिटक कर पृथक नहीं होते, बल्कि आपस में दृढ़ता से एक दूसरे से चिपके रहते हैं। कपास के रेशों में आपस में सटने का यह गुण परिवलन के कारण होता है। बंधन क्षमता के अभाव में रेशे बढ़ते समय, ऐंठन देते समय अथवा कताई करते समय आपस में नहीं चिपकेंगे, बल्कि छोटे रेशे छिटक कर बिखर जाएँगे, जिससे धागा बनाने का कार्य सरलता से संपन्न नहीं हो सकेगा। सूक्ष्म रेशे जितनी सरलता एवं शीघ्रता से आपस में सटेंगे, उनकी बंधन क्षमता भी उतनी ही मजबूत होगी तथा उनमें अविरल लंबाई के धागे भी उतनी शीघ्रता एवं सरलता से बन सकेंगे। Next property softness and fineness, अर्थात कोमलता एवं सूक्ष्मता। सूक्ष्म एवं कोमल रेशों से मुलायम एवं कोमल वस्त्रों का निर्माण होता है। कोमल रेशों से निर्मित वस्त्र देखने में सुंदर एवं आकर्षक तो लगते ही हैं, साथ ही पहनने में अति आरामदायक एवं सुखद भी लगते हैं। परिधान जो कोमल होते हैं उनकी लोकप्रियता काफ़ी बढ़ जाती है। ऐसे वस्त्र पहनने से शरीर पर बोझ नहीं, अपितु ये शरीर का एक अंग ही महसूस होते हैं। कोमल वस्त्र स्पर्श में भी चिकने एवं सुखद प्रतीत होते हैं। गृह कार्य के उपयोग हेतु मुलायम वस्त्रों की ही आवश्यकता होती है।
मोटे रेशों से मोटे, खुरदरे एवं रुखड़े वस्त्र बनते हैं, जिनका उपयोग अक्सर दरी, कालीन, पर्दे आदि बनाने में किया जाता है। परिधान हेतु हमेशा ही कोमल वस्त्रों का चुनाव किया जाता है। लोकप्रियता के लिए वस्त्रों की कोमलता के गुण का होना अनिवार्य है। कड़े रेशों से निर्मित वस्त्र कठोर होते हैं, जो शरीर में चुभन प्रदान करते हैं। कोमल एवं कठोर वस्त्र के इसी अंतर से मानव को वस्त्र निर्माण के क्षेत्र में एक क्रांति लाई गई है। कोमल वस्त्र सर्वदा ही आरामदायक, सुंदर, सुखद एवं स्पर्श में अच्छे लगते हैं। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है एब्जॉर्बेंसी अर्थात अवशोषकता। वस्त्रोत्पादन हेतु रेशों में नमी एवं आर्द्रता को अवशोषित करने का गुण भी होना चाहिए। पहनने व प्रयोग के पश्चात अक्सर वस्त्र गंदे हो जाते हैं, फलतः इन्हें धोना अनिवार्य होता है। अगर इनमें नमी सोखने की एवं नमी मुक्त होने का गुण विद्यमान नहीं होता है तो ये वस्त्र आराम से नहीं धोए जा सकते। जबकि यदि इनमें ये गुण अगर विद्यमान होगा तो वस्त्रों को सरलता से निर्भीक होकर धोया व सुखाया जा सकता है। गर्मी के दिनों में हमारे शरीर से पसीना निकलता है। अगर वस्त्र में नमी अवशोषित करने का गुण है, तभी वे शरीर से निकले पसीनों को अवशोषित कर लेते हैं, जिससे त्वचा स्वच्छ एवं शीतल हो जाती है। ऐसे वस्त्रों से पसीना भी शीघ्र ही सूख कर उड़ जाता है। अतः ये वस्त्र आरामदायक होते हैं। कपास के रेशों में अवशोषकता गुण श्रेष्ठ होता है। इसके, इसी गुण के कारण सूती वस्त्र सभी मौसम में चाहे गर्मी हो या सर्दी, पहनने के लिए उपयुक्त रहते हैं तथा शरीर को आरामदायक एवं सुखद लगते हैं। छोटे वस्त्रों, छोटे बच्चों को हमेशा ही सूती वस्त्र पहनाने चाहिए ताकि उनके शरीर से निकला पसीना शीघ्रता से सूख जाए। वैसे वस्त्र जिनमें अवशोषकता का गुण विद्यमान नहीं होता, वे शरीर से निकले पसीने को नहीं सोख पाते, फलतः त्वचा चिपचिपी हो जाती है, जिससे उसमें जलन होने लगती है व खुजली होने लगती है। रेशों में आर्द्रता या नमी अवशोषकता का गुण वस्त्रों की परिष्कृति एवं परिसज्जा करने में काम आता है। एक ही वस्त्र को विभिन्न रंगों से एवं विभिन्न डिजाइनों में रंगकर व छपाई कर उनमें विभिन्न प्रकार के गृहोपयोगी वस्त्र बनाए जाते हैं। वस्त्रों की रंगाई, छपाई, ब्लीच करना, कलफ देना, मर्सराइज करना आदि प्रक्रियाएँ तभी संभव हो पाती है जब उनमें अवशोषकता का गुण विद्यमान होता है। मानवकृत रेशे जैसे रेयोन में सबसे अधिक आर्द्रता अवशोषकता का गुण विद्यमान होता है। वातावरण में रेशों द्वारा अवशोषित नमी को नमी प्राप्तांक कहते हैं। यह शुष्क रेशों द्वारा अवशोषित नमी की मात्रा होती है।
नेक्स्ट प्रॉपर्टी है लश्चर अर्थात चमक। रेशों द्वारा प्रकाश को परावर्तित करने की क्षमता को चमक कहते हैं। रेशे जितने ही लंबे, सूक्ष्म, कोमल एवं मुलायम होते हैं, उनसे बने वस्त्र की सतह भी उतनी ही अधिक चिकनी होती है तथा उसमें उतनी ही अधिक चमक रहती है। रेशम का रेशा प्राकृतिक रूप से ही चमकदार होता है। इसकी सतह भी काफ़ी चिकनी होती है, जिसके कारण इनसे बने वस्त्रों में अनोखी ज्योति की झलक दृष्टिगोचर होती है। लिनन, जूट एवं कपास के तंतुओं में चमक का अभाव होता है, परंतु वस्त्र बनाते समय इनमें परिसज्जा व परिष्कृति करके कृत्रिम रूप से चमक लाई जा सकती है। चमक लाने से वस्त्र की सौंदर्यता में वृद्धि हो जाती है। मानवकृत अर्थात मैन मेड सभी रेशों में चमक का गुण समाहित रहता है। नायलॉन के रेशे में तो इतनी अधिक चमक रहती है कि वे आँखों को चुभती है। फलतः चमक को कम करने के लिए परिष्कृतियाँ एवं परिसज्जाएँ की जाती है। जब मानवकृत धागों को निर्माण किया जाता है, तब उनमें इच्छानुकूल चमक लाई जा सकती है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है यूनिफॉर्मिटी अर्थात समानता। वस्त्रोत्पादन हेतु रेशों में समानता का गुण होना अनिवार्य है। समानता का अर्थ है रेशों या धागों की लंबाई, व्यास, आकार एवं आकृति समान हो। अगर इनमें समानता नहीं होगी और धागे कहीं से मोटे तो कहीं से पतले, कहीं गोल तो कहीं चपटे या त्रिकोण होंगे, तो इनसे निर्मित वस्त्र में भी समानता व एकरूपता नहीं रह पाएगी तथा उनमें अंतर आ जाएगा। फलतः वस्त्र की सुंदरता, सौंदर्यता, चमक एवं कांति प्रभावित होगी व उसमें कमी आ जाएगी। इसकी सतह भी रुक्ष, खुरदरी एवं जगह जगह से मोटी व पतली हो जाएगी। फलतः मजबूती एवं टिकाऊपन भी प्रभावित होगा तथा वस्त्र उन जगहों से फट जाएँगे जहाँ से रेशे पतले एवं निर्बल होंगे। प्राकृतिक रेशे जैसे कपास, लिनन, जूट आदि रेशों में असमानता होती है। कोई रेशे लंबे होते हैं तो कोई छोटे होते हैं, कोई मोटे होते हैं तो कोई पतले होते हैं। इसीलिए वस्त्र निर्माण से पूर्व इन रेशों की छंटनी की जाती है। वह समानता को ध्यान में रखकर इनकी लच्छियाँ बनाई जाती है। मानवकृत रेशों में समानता लाने के लिए रासायनिक पदार्थों को नियंत्रित करके स्पिनरेट के छिद्रों से गुजारा जाता है। नायलॉन के रेशों में समानता लाने के लिए उन्हें खींचा जाता है ताकि वे सभी जगह से समान व्यास के हो जाएँ। बाकी बची हुई प्रॉपर्टी हम नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। थैंक्स.